Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, आज के सेशन में बीस एमसीक्यू क्वेश्चंस है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आई हूँ आपके एग्जाम से रिलेटेड। दोस्तों, पूरा वीडियो देखिएगा, एक एक क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए। एंड दोस्तों, जैसा कि जो आपके एग्जाम्स में जैसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं उसी प्रकार के हैं, आप भ्रमित मत होइए। और जो भी टॉपिक अब आपके पास एक थोड़ा भी टाइम नहीं है, जो एकदम इम्पोर्टेंट हो, जो उसमें आपको बहुत कन्फ्यूजन हो, उसी टॉपिक को आप रिवाइज कीजिए और अपना मन जो है सही रखिए। बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। और परीक्षा हाल में आप थोड़ा भी कुछ मत सोचिएगा, बस इतना सोचिएगा कि जो हमको आ रहा है मैं उसको अच्छे से हल कर सकूं। परिणाम की चिंता मत करिएगा कि क्या होगा, तभी आपका एग्जाम अच्छा जाएगा। कभी-कभी होता है कि आपको क्वेश्चंस का आंसर भी आ रहा है तो भी आपके मन में इतनी ज़्यादा हड़बड़ाहट हो जाती है कि क्वेश्चंस का आंसर गलत दे देते हैं। तो मन में शांति रखिएगा, उसके पहले थोड़ा प्राणायाम वगैरह कर लीजिएगा, जैसे कि आपका भ्रामरी प्राणायाम, अनुलोम विलोम प्राणायाम एंड आपका कपालभाति। ये सुबह सुबह उठ करके आप दस से पंद्रह मिनट इसमें ज़रूर टाइम दीजिए, जिससे आपका माइंड जो है थोड़ा फ्रेश हो जाए, हड़बड़ाहट न रहे। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा खनिज शरीर के विकास और वजन को नियंत्रित करता है? Which of the following minerals controls body growth and weight? तो दोस्तों, यहाँ पे जो आयोडीन होता है वह शरीर के विकास और वजन को नियंत्रित करता है। आयोडीन जो है की कमी से घेंघा रोग गोइटर हो जाता है। यह थायराइड ग्रंथि से निकलने वाले थायरॉक्सिन हार्मोन को एक्टिव करता है और जब इसकी कमी हो जाती है तो वो एक्टिव नहीं हो, होता, जिससे हमारे शरीर के विकास और वजन नियंत्रित नहीं हो पाता है और घेंघा रोग हो जाता है। एंड दोस्तों, इसमें आपका जो सोडियम होता है वो रक्तदाब व तंत्रिका तंत्र को नियंत्रित करता है एंड अम्ल क्षार संतुलित करता है। अगर सोडियम की अधिकता हो जाती है तो बीपी हाई हो जाती है। सोडियम नमक में पाया जाता है, इसलिए याद रखिएगा यह हमारे रक्तदाब, ब्लड प्रेशर एंड तंत्रिका तंत्र को नियंत्रित करता है। अम्ल क्षार भी संतुलन करता है। एंड जो कैल्शियम है, कैल्शियम रक्त स्कंदन में सहायक होता है। पोटेशियम जो है तंत्रिका सूत्रों को लाने और ले जाने का कार्य करता है और पेशी संकुचन का कार्य करता है। लोहा जो है, आयरन जो है, हीमोग्लोबिन के निर्माण में सहायक होता है, पेशी निर्माण में सहायक होता है। सल्फर जो है वो प्रोटीन निर्माण में सहायक होता है। मैं सभी जो मिनरल्स हैं, खनिज लवण हैं, उनके कार्यों को अच्छे से बताया हुआ है। हेल्थ एजुकेशन वाले Playlist में आप जाएंगे तो सभी चीज़ें आपको मिल जाएगा। क्लोरीन जो है शरीर में क्लोराइड के रूप में होता है, जो जल संतुलन बना बनाए रखता है और जठर रस का आवश्यक तत्व होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्रोमियम। क्रोमियम जो है इंसुलिन के निर्माण में सहायक होता है, याद रखिएगा। कोबाल्ट जो है बी ट्वेल्व के निर्माण में सहायक होता है। जिंक जो है एंजाइमों के कार्यों में सहायक होता है। मैग्नीज जो है सबसे इसका बड़ा स्रोत चाय होता है। एंड फ्लोरीन जो है वो दांत में पाए जाते हैं, इनेमल का निर्माण में सहायक होता है। और सेलेनियस जो होता है सी, विटामिन सी के उत्पादन में सहायक होता है, थायराइड के विकास में भी सहायक होता है। एंड रोग निरोधक क्षमता या कोशिका ऊतकों को नष्ट होने से बचाता है। ये था मुख्य मुख्य आपके खनिज लवण का कार्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाचन के बाद प्रोटीन किसमें परिवर्तित हो जाता है? What do protein get converted into after digestion? तो दोस्तों, जो पाचन के बाद जो हमारा प्रोटीन होता है वह अमीनो एसिड में परिवर्तित हो जाता है और जो कार्बोहाइड्रेट होता है वह ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाता है और जो वसा होता है वह फैटी एसिड और ग्लिसरॉल के रूप में परिवर्तित हो जाता है। जो एक्स्ट्रा होता है वो एडिपोज टिश्यू के नीचे वसा जो है वो एकत्रित होता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंक्रोनाइजेशन का दूसरा नाम क्या है? What is the other name of synchronization? Synchronization का दूसरा नाम है दोस्तों कोऑर्डिनेशन, समन्वय, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी शरीर में वसा का आकलन करने की तकनीक है? Which of the following is technique for estimating body fat? तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो बॉडी मास इंडेक्स है बीएमआई, ये शरीर की हाइट के अनुसार आपका भार कितना है, यानी किसी व्यक्ति की ऊंचाई और वजन का अनुपात होता है, और यह जिसके आधार पर शरीर में बॉडी कंपोजिशन संबंधित भार को मानक के आधार पर निर्धारित किया जाता है। और बीएमआई ज्ञात करने का सूत्र होता है, बीएमआई का फुल फॉर्म होता है बॉडी मास इंडेक्स। इसको ज्ञात करने का सूत्र होता है weight in KG upon height in metre square. और जो हमारा बीएमआई होता है वो डब्ल्यू एच ए के जो क्लासिफिकेशन किया हुआ है उसके अनुसार यदि आपका बीएमआई सोलह और अठारह दशमलव नौ के नीचे आता है, इसके बीच में है, तो आप अंडर वेट में है, यानी कि आपका जो बीएमआई है कम है। और इस कंडीशन में आपको digestion, weakness, stress, anxiety, muscles breakdown etcetera problems आ सकते हैं। एंड जब आपका बीएमआई जो है अठारह दशमलव पाँच से उनचास चौबीस दशमलव नौ के बीच में है तो आप नॉर्मल कंडीशन में है, ऑल गुड होगा, आप मतलब सही कंडीशन में है। एंड जब आपका चौबीस से ज़्यादा हो जाएगा, चौबीस से पच्चीस से ऊपर, तो आप ओवरवेट में आ जाएंगे। और जब आपका तीस से ऊपर या तैंतीस चौंतीस के पार चला जाएगा तो आप मोटापे का शिकार हो जाएंगे और आपको डायबिटीज, हाइपरटेंशन, कोरोनरी डिजीज, जोड़ों में दर्द, अर्थराइटिस, फैटी लीवर आदि प्रॉब्लम्स हो जाएंगे। बाईस जो है वर्ल्ड का सबसे बेस्ट बीएमआई होता है, अर्थात बाईस दशमलव एक से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। लेकिन दोस्तों जो आपका ये फैट होता है रोज़ाना व्यायाम से सभी ठीक किया जा सकता है। तो यहाँ पे बीएमआई हो गया। एंड स्किन फोल्ड कैलिपर यानी त्वचा की तह की मोटाई, स्किन फोल्ड कैलिपर जो है स्किन फोल्ड थिकनेस, ये भी शरीर की वसा को मापता है, बॉडी कंपोजिशन को। एंड हाइड्रोस्टेटिक वजन यानी कि हाइड्रोस्टेटिक वेइंग, यह भी आपका शरीर की बॉडी कंपोजिशन यानी वसा को मापता है। हाइड्रोस्टेटिक वेइंग मेथड क्या होता है? हाइड्रोस्टेटिक मेथड में पानी का प्रयोग किया जाता है, तरल चीज़ का। पहले शरीर के भार को मापा जाता है, उसके पश्चात शरीर को पानी में डुबोया जाता है और जितना पानी शरीर के डूबने के कारण बाहर निकलता है उसे संबंधित सूत्र में रखकर बॉडी कंपोजिशन की गणना की जाती है। इसका मतलब दोस्तों हाइड्रोस्टेटिक वजन एंड त्वचा की तह की मोटाई, बॉडी कंपोजिशन, बीएमआई, ये सभी चीज़ें आपके शरीर की वसा का आकलन करती हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से एक से अधिक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय सहन शक्ति का आकलन करने के लिए किस शारीरिक फिटनेस टेस्ट का उपयोग किया जाता है? Which physical fitness test is used to assess cardiovascular endurance? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो सीटअप होता है वो हमारे पेट की शक्ति सहनशीलता को, स्ट्रेंथ एंड्योरेंस को बढ़ाता है, तो ये आपका होगा नहीं। पुशअप जो होता है हमारे जो बाह होता है, हाथों की शक्ति और स्ट्रेंथ को बढ़ाता है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कूपर का 12 मिनट का रन। तो जैसे कि आप जानते हैं कुछ सेकेंड यानी कि 20, 45 या 1-2 मिनट की जो क्रियाएं होती है वो स्ट्रेंथ के अंतर्गत अनएरोबिक आ जाती हैं, जबकि उससे ज़्यादा की जो क्रियाएं होती हैं वो सहनशीलता के अंतर्गत एरोबिक क्रियाओं के अंतर्गत आ जाती हैं। तो यहाँ पे रन वॉक आपका कूपर ने बनाया हुआ है 1972 में। तो कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस को मेजर करने के लिए तो कूपर का 12 मिनट रन वॉक आपका कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस यानी हृदय सहन शक्ति का आकलन करने के लिए फिजिकल फिटनेस का टेस्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शारीरिक फिटनेस का एक घटक है? Which of the following is a component of physical fitness? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते ही हैं फिजिकल फिटनेस के दो भागों में डिवाइड किया गया है, health related and motor skill related. Health related physical fitness के अंतर्गत muscular strength, muscular endurance, cardiovascular endurance, flexibility and body composition आता है। And motor skill related physical fitness के अंतर्गत strength, endurance, flexibility, speed, coordination abilities आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्ट्रेंथ, स्टेमिना यानी एंड्योरेंस यानी ताकत और सहन शक्ति दोनों जो है फिजिकल फिटनेस का एक कंपोनेंट यानी घटक है, सतर्क सतर्कता नहीं है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से एक से अधिक। क्वेश्चन नंबर सात है, गति में आत्मा किसका आदर्श वाक्य है? Spirit spirit in motion is the motto. तो दोस्तों इसका मोटो है गति में आत्मा, स्पिरिट इन मोशन जो है पैरा ओलंपिक का मोटो है, याद रखिएगा, most important. And Asian game का है ईवर ऑनवर्ड, हमेशा आगे की ओर। और ओलंपिक गेम का है आप जानते ही हैं C T S, L T S, four T S communicator, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ अड़सठ में पहला विशेष ओलंपिक कहाँ आयोजित किया गया था? तो दोस्तों उन्नीस सौ अड़सठ में पहला विशेष ओलंपिक जो है वह शिकागो में आयोजित किया गया था। कहाँ? शिकागो में। तो यहाँ पे आपके क्वेश्चंस में कहीं भी शिकागो नहीं दिया है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर ई। जैसे कि विशेष ओलंपिक जो है अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति कनेडी की बहन यू, यूनियस कैनेडी श्राइवर जो है इसको प्रारंभ किया। यह बौद्धिक रूप से असमर्थ एथलीट के लिए होता है। और उन्नीस सौ अड़सठ शिकागो में ये शुरुआत हुआ और अमेरिकी ओलंपिक समिति ओलंपिक्स नाम का उपयोग करने के लिए विशेष ओलंपिक को आधिकारिक मंजूरी दी थी उन्नीस सौ इकहत्तर में। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नौ है, मांसपेशियों के लगातार कमजोर होने और बर्बाद होने से चिन्हित एक वंशानुगत स्थिति को क्या कहा जाता है? The heredity condition categorized by progressive weakening and wasting of muscles is called. दोस्तों लगातार कमजोर वंशानुगत यानी मांसपेशियों के लगातार कमजोर होने या बर्बाद होने से चिन्हित एक वंशानुगत स्थिति को क्या कहते हैं? तो दोस्तों जैसे कि मैं बताई हूँ आपको कि जब हम नियमित व्यायाम करते हैं आ, उस कंडीशन में जब हमारी मांसपेशी की स्ट्रेंथ एंड्योरेंस बढ़ती है और मांसपेशी की लंबाई बढ़ती है तो उसे हम कहते हैं मस्कुलर हाई हाइपरट्रॉफी। क्या कहते हैं? Muscular hypertrophy. लेकिन जब हम व्यायाम नहीं करते, कुछ क्रिया नहीं करते या अनुवांशिक के कारण जब मांसपेशी कमजोर और छोटी शक्ति में कम हो जाती है तो उसे हम कहते हैं मस्कुलर एट्रोफी या डिस्ट्रॉफी। ठीक है, कंफ्यूजन मत होइएगा, मस्कुलर एट्रोफी या डिस्ट्रॉफी। ठीक है, तो याद रखिएगा जब लगातार नियमित रूप से व्यायाम करने से मांसपेशियों में वृद्धि होती है, शक्ति में वृद्धि होती है, लचीलापन वृद्धि होती है, तो उसे हम कहते हैं मस्कुलर हाइपरट्रॉफी। जब मांसपेशी कमजोर, छोटी या शक्ति में कम हो जाती है कोई एक्टिविटी न करने से या अनुवांशिक रूप से, तो उसे हम कहते हैं मस्कुलर डिस्ट्रॉफी या एट्रोफी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दस है, निम्न में से कौन सा अष्टांग योग नहीं है? Which of the following is not Ashtanga yoga. जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि अष्टांग योग के अंतर्गत महर्षि पतंजलि ने शरीर, मन और आत्मा की शुद्धि के लिए आठ योग बताए हैं, जिसका चरण है यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। जिसमें से प्रथम पांच जो है यम, नियम, आसन, प्राणायाम और प्रत्याहार बहिरंग योग कहा जाता है और धारणा, ध्यान, समाधि लास्ट के तीन जो है अंतरंग योग कहा जाता है। तो यहाँ पे जो आसन में दिया गया है धौती, नौली और नेति, ये षटकर्म के भाग हैं, अष्टांग योग के भाग नहीं हैं। तो यहाँ पे उपरोक्त में से कोई नहीं आपका राइट आंसर हो जाएगा। षटकर्म के अंतर्गत छह क्रियाएं आती हैं, नेति, दूति, नौली, वस्ती, त्राटक, कपालभाति, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियमित रूप से आसन करने से निम्नलिखित में से क्या कौन सा लाभ होता है? Which of the following benefits comes from doing asana regularly. दोस्तों रेगुलर रूप से आसन करने से हमारे शरीर के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ता है, पेट की ताकत में सुधार होता है, शरीर की ताकत में सुधार होता है और हम किसी काम पे बेहतर फोकस कर पाते हैं। ये सभी चीज़ें आपका राइट आंसर होगा। बेहतर फोकस, लचीलेपन में वृद्धि, पेट की ताकत में सुधार, ठीक है, improve focus, increase flexibility, improve abdominal strength, ये सभी चीज़ें राइट होगा। तो यहाँ पे हो जाएगा उपरोक्त में से एक से अधिक, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बारह है कि किस दिन अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है? Which day is celebrated is international yoga day. तो दोस्तों आप सबको पता है कि 21 जून 2015 से इंटरनेशनल योगा डे मनाया जा रहा है। तो 21 जून आपका राइट आंसर होगा। 2024 में दसवां योग दिवस मनाया गया था और इसका 2024 के योग दिवस का थीम था स्वयं और समाज के लिए योग। क्या था? स्वयं और समाज के लिए योग, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तेरह है कि वह पेशेवर जो सी डब्ल्यू एस एन माता पिता, शिक्षकों, अन्य कर्मियों और समुदाय के सदस्यों के साथ मिलकर उन्हें समुदाय के प्रभावी सदस्य बनने में मदद करता है, तो वह क्या कहलाता है? तो दोस्तों वह काउंसलर कहलाता है, एक परामर्शदाता। किसी चीज़ में आप किसी को मदद कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं, बता रहे हैं, समस्या का समाधान कर रहे हैं, तो आप उसके लिए एक परामर्शदाता या एक काउंसलर बन जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे परामर्शदाता यानी काउंसलर आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा के संदर्भ में ए पी ई एन एस का पूर्ण रूप क्या है? तो दोस्तों ए पी ई एन एस का पूर्ण रूप होता है अनुकूलित शारीरिक शिक्षा राष्ट्रीय मानक, यानी कि यहाँ पे ए से हो जाएगा एडॉप्टेड और पी से हो जाएगा, पी ई से हो जाएगा Physical Education और एन से हो जाएगा नेशनल और एस से स्टैंडर्ड्स, यानी adapted physical education national standards, याद रखिएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवन शैली से संबंधित बीमारी है। Which of the following is a lifestyle related disease. तो यहाँ पे जीवन शैली डेली बेसिस पे आप कुछ, आपका डेली रूटीन अच्छा नहीं है तो आप में उच्च रक्तचाप और पीठ दर्द यानी hypertension and back pain हो सकता है। एंड ओबिस, मोटापा एंड मधुमेह यानी ओबेसिटी एंड डायबिटीज, अस्थमा, ये सभी डेली रूटीन आपका अच्छा न रहने से, खान पान अच्छा न रहने से होते हैं। तो यहाँ पे जीवन शैली से संबंधित सभी बीमारियाँ हैं। तो यहाँ पे उपरोक्त में से एक से अधिक आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सोलह है कि योग का अर्थ मनुष्य के निम्न में से किन पहलुओं का एकीकरण है? Yoga means integration of which of the following aspect of a human being. तो योगा का अर्थ मनुष्य के निम्न में से किन पहलुओं का एकीकरण है? तो योगा करने से आपका बौद्धिक और आध्यात्मिक विकास होता है, शारीरिक एंड मानसिक, इन सभी पहलुओं का एकीकरण करना ही योग है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से एक से अधिक, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ आईओए के पहले अध्यक्ष कौन थे? Who are the first president of India Indian Olympic Association IOA? तो दोस्तों जैसे कि आईओए इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ सर दोराबजी टाटा के सहयोग से, और इसके प्रथम अध्यक्ष भी बने सर दोराबजी टाटा। वर्तमान अध्यक्ष हैं पीटी उषा, याद रखिएगा, प्रथम महिला आईओए का अध्यक्ष बनी है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, सॉरी दोस्तों क्वेश्चन नंबर अठारह है, ओलंपिक स्वर्ण पदक निम्न में से किससे बनता है? Olympic gold medal is made of which of the following. तो दोस्तों ओलंपिक जो गोल्ड मेडल है वह छः ग्राम सोने का मढ़ा हुआ और कम से कम बानवे दशमलव पाँच परसेंट चांदी से मढ़ा हुआ होता है। ये क्वेश्चन पूछा हुआ था BPSC टी आई टू में, ठीक है। छः ग्राम सोने से मढ़ा हुआ होता है और कम से कम बानवे दशमलव पाँच परसेंट चांदी से, और तीन मिलीमीटर मोटा होता है और बाईस दशमलव छिहत्तर सेंटीमीटर व्यास का होता है।
नेक्स्ट है, ओलंपिक ध्वज का निर्माण बैरन पियरे डी कोबर्टिन के मार्गदर्शन में किस वर्ष हुआ? In which year was the Olympic flag created under the guidance of Baron Pierre de Coubertin? तो दोस्तों जो है, जो आपका ओलंपिक ध्वज है वह पियरे डी कोबर्टिन के द्वारा 1913 में बनाया गया था। तो यहाँ पे ऑप्शन में कहीं भी 1913 नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ई आपका राइट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ओलंपिक ध्वज जो है, जो ओलंपिक का प्रतीक चिन्ह है, यह 1913 में बनाया गया और इसको फहराया गया सर्वप्रथम 1920 एंटवर्प बेल्जियम ओलंपिक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नया ओलंपिक आदर्श वाक्य अब लैटिन भाषा में किस प्रकार पढ़ा जाएगा? How will the new Olympic motto now read in Latin? तो दोस्तों पहले C T S, L T S, four T S ही था, अब इसको चौथा जुड़ गया है कम्युनिटर, तो अब इसको पढ़ा जाएगा Citius, Altius, Fortius and Communiter. ठीक है, Citius, Altius, Fortius, Communiter. इसका अर्थ हो जाएगा faster, higher, stronger and together, यानी कि और तेज और ऊंचा और बलशाली एक साथ। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में 20 M C Q questions. I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन पे आपको डाउट होगा या कोई गलती होगा कमेंट में ज़रूर बताइए, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे अन्य लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।